Mahatma Gandhi, M N Roy, J P Narayan और रजनी कोठारी जैसे विचारकों ने इंडिया में पार्टीलेस डेमोक्रेसी की बात की थी। यानी कि उन्होंने ये कहा था कि इंडिया में बिना राजनीतिक दलों के राजनीति और लोकतंत्र को स्थापित किया जाना चाहिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या इंडिया में आप भी पार्टीलेस डेमोक्रेसी चाहते हो, या फिर इंडिया में भी क्या बिना political parties के पॉलिटिक्स और डेमोक्रेसी संभव है, तो मुझे पता है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स की यही राय होगी कि सर कैसे पॉसिबल है बिना पार्टीज के डेमोक्रेसी और पॉलिटिक्स, इंडिया जैसे एक बड़े देश में कैसे पॉसिबल है डेमोक्रेसी या फिर पॉलिटिक्स। और बात बिल्कुल सही भी है। इसीलिए बर्क जैसे कंजर्वेटिव थिंकर ने ये कहा था कि दलीय व्यवस्था अच्छी हो या बुरी हो, लोकतंत्र के लिए जरूरी है। वहीं दूसरी तरफ न्यूमैन ने भी ये कहा था कि राजनीतिक दल आधुनिक राजनीति के प्राण होते हैं। हाय, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं saar success. इससे पहले कि हम Political Parties को अच्छे से समझें, डिस्कस करें, सबसे पहले मैं आपको यही बता देना चाहता हूं कि आखिर आपको ये लेक्चर क्यों देखना है, क्यों सुनना है, क्यों आपको आधा घंटा इसमें इन्वेस्ट करना है। तो पहली वजह यह है कि इस लेक्चर को मैंने आसान भाषा में आपको बताया है, समझाया है। इतना आसान कि स्कूल का कोई बच्चा या स्टूडेंट भी इसे आसानी से समझ सकता है। दूसरी वजह यह है कि इसमें मैंने दोनों ही चीज़ें कॉन्सेप्ट्स और फैक्ट्स को ऐड किया है, यानी कि इसमें मैंने थ्योरीज और जो फैक्ट्स है उसको ऐड किया है, जो कि एग्जाम की डिमांड है। वहीं तीसरी वजह यह है कि अगर आप यूट्यूब में जाओ और Political Parties को सर्च करो तो आपको कोई ऐसी कंप्लीट वीडियो नहीं मिलेगी जो आपके एग्जाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो, आपको अंदर से सेटिस्फेक्शन मिले। वहीं इसकी अगली वजह यह है कि ये लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है as a student of political science या फिर एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। वहीं अगली वजह यह है कि ये लेक्चर कंप्लीट होने वाला है, क्योंकि इसको मैंने एग्जाम को ध्यान में रखते हुए कंप्लीट रूप से तैयार किया हुआ है। और लास्ट वजह यह है कि इसमें मैं आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं जो आपकी नॉलेज को और अधिक बूस्ट कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि आपको ये लेक्चर ज़रूर देखना चाहिए। Politicalscience के हर स्टूडेंट को ये लेक्चर देखना चाहिए, सुनना चाहिए और नोट करनी चाहिए चीज़ों को। अब हम सबसे पहले यही समझ लेते हैं कि what is political party, political party क्या होती है। तो जब हम बात करते हैं Political Parties की, तो हम कह सकते हैं कि Political Parties लोगों के ऐसे ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप होते हैं जो कि वॉलंटरी एसोसिएशंस होते हैं, यानी कि लोग इसमें स्वैच्छिक रूप से जुड़ते हैं और इसमें जो इंडिविजुअल होते हैं वे पॉलिटिकल पावर को गेन करना चाहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स के द्वारा, यानी कि संवैधानिक साधनों के द्वारा राजनीतिक शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ना चाहते हैं, समान राजनीतिक विचार रखते हैं और साथ में वे जुड़कर नेशनल इंटरेस्ट को बढ़ावा देना चाहते हैं। उसे हम सिंपल भाषा में Political Party कहते हैं।
वहीं लिकॉक ने Political Parties को डिफाइन करते हुए कहा कि राजनीतिक दल से हमारा अभिप्राय है लोगों के ज़्यादा या कम संगठित समूह से जो राजनीतिक इकाई के रूप में एक साथ काम करते हैं। वहीं लॉर्ड ब्राइस ने कहा, दल राष्ट्र के मन को सजीव रखते हैं जैसे ज्वार भाटा समुद्र को। दूसरी तरफ जोया हसन ने पॉलिटिकल पार्टी के बारे में कहा है कि राजनीतिक दल एक प्रतिनिधित्व शासन व्यवस्था में मुख्य राजनीतिक संस्थान है। कंजर्वेटिव थिंकर एडमंड बर्क ने राजनीतिक दल के बारे में कहा है कि राजनीतिक दल लोगों का एक ऐसा समूह होता है जो किन्हीं विशिष्ट सिद्धांतों के आधार पर राष्ट्रीय हितों को आगे बढ़ाने के लिए संवैधानिक तरीकों से सत्ता प्राप्ति का प्रयास करता है। अब हम इस प्रेजेंटेशन में कुछ इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल थिंकर्स को डिस्कस करेंगे जिन्होंने Political Parties के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया है। तो इनमें पहला नाम आता है Maurice Duverger का, दूसरा नाम आता है Gioveni Sartori का, वहीं तीसरा नाम आता है Polambara एंड वीनर का, वहीं अगला नाम आता है Alan R Ball, वहीं अगला नाम आता है Jean Blondel और अगला नाम आता है Kaare Strom, वहीं अगला नाम आता है ऑटो किर्चाइमर, वहीं अगला नाम आता है Katz and Mair और अगला नाम आता है Almond और अगला नाम आता है सिगमंड न्यूमन और अगला नाम आता है लेनिन और लास्ट में हम बात करेंगे रॉबर्ट मिशेल्स की। Political parties के थिंकर में अब हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं Maurice Duverger की। तो Maurice Duverger एक बहुत ही बड़े थिंकर रहे हैं जो कि फ्रेंच ज्यूरिस्ट रहे हैं, सोशियोलॉजिस्ट रहे हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं और साथ में एक पॉलिटिशियन भी रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि Maurice Duverger को जाना जाता है correlation between first past the post election system and the formation of a two party system, जिसको जाना जाता है डुवर्जर्स लॉ। और डुवर्जर्स लॉ क्या है इसको हम बाद में अच्छे से डिस्कस करेंगे। और इन्होंने पॉलिटिकल सिस्टम जो फ्रांस का है उसको इन्होंने एनालाइज्ड किया और इन्होंने एक important term semi presidential system को कॉइंड किया। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने पॉलिटिकल सिस्टम की क्लासिफिकेशन के लिए वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ का अध्ययन किया। इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स भी रहे हैं जो कि आपको याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इनका पहला वर्क आता है the idea of politics, the uses of power in society. दूसरा वर्क आता है द स्टडी ऑफ पॉलिटिक्स। अगला वर्क आता है political parties, their organisation and activity in the modern state. और अगला वर्क आता है द फ्रेंच पॉलिटिकल सिस्टम। वहीं अगला वर्क आता है party politics and pressure groups. और लास्ट में जो इनका वर्क है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो है modern democracies, economic power versus political power.
अब हम डुवर्जर्स लॉज को अच्छे से समझ लेते हैं कि Maurice Duverger इस लॉ के बारे में क्या कहते हैं। तो Maurice Duverger ये कहते हैं कि जो इलेक्टोरल सिस्टम होता है और सिस्टम ऑफ Political Parties होता है उसके बीच एक डायरेक्ट रिलेशनशिप पाई जाती है। इसके मायने ये है कि ये कहते हैं कि अगर कोई इलेक्टोरल सिस्टम है और वहाँ पर अगर first past the post system पाया जाता है तो वहाँ पर जो मल्टी पार्टी सिस्टम होगा वो टू पार्टी सिस्टम में कन्वर्ट हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे अभी हाल ही में यूपी में इलेक्शन हुए, वहाँ पर भी हमने ऐसा ही देखा था, और उससे पहले वेस्ट बंगाल में जो इलेक्शन हुए थे वहाँ पर भी जो डुवर्जर लॉ है वो फिट बैठता है। यानी कि इसका मतलब ये है कि इसके अंतर्गत जो थर्ड पार्टी है वो गायब हो जाएगी, क्योंकि Maurice Duverger ये कहते हैं कि लोग स्ट्रेटेजिकली भी वोट करते हैं और वोटर्स जो है थर्ड पार्टी जो है उसको हराने के लिए इस तरह से वोट करते हैं कि वो सत्ता से बाहर हो जाए, और इस तरह से जो एक मल्टी पार्टी सिस्टम है वो टू पार्टी सिस्टम में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको कि डुवर्जर्स लॉ कहा जाता है। Maurice Duverger ने दल यानी कि पार्टी का ऑर्गेनाइजेशन के बेस पे चार आधारों पर क्लासिफिकेशन किया है, जिनमें पहला आता है काकस दल, दूसरा आता है ब्रांच दल, तीसरा आता है सेल दल और चौथा आता है मिलीजिया। तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं काकस दल की, तो ये एक ऐसी पार्टी है या फिर ऐसी पार्टीज होती है जो स्पेसिफिक पीपल की पार्टी होती है, जो केवल इलेक्शन के दौरान ही एक्टिव रहती है, और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है यूएसए, और इसी आधार पर Almond ने यूएसए के संदर्भ में स्लीपिंग डॉग्स थ्योरी दी थी। दूसरा है ब्रांच दल, तो ये बेसिकली Mass Party होती है जो कि ये लक्ष्य रखती है कि अधिक से अधिक मेंबरशिप हो, यानी कि अधिक से अधिक लोग जुड़े, और ये हमेशा एक्टिव रहती है, और इसका जो एग्जाम्पल है वो है इंडिया एंड ब्रिटेन। तीसरा है सेल दल, तो बेसिकली जो सेल दल होता है ये यूनाइट करता है ऑल पार्टी वर्कर्स और इसके मेंबर्स, और ये जो फार्मर्स होते हैं, वर्कर्स होते हैं, उनके सपोर्ट पर ये ध्यान देता है, और इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है कम्युनिस्ट पार्टीज़। और वहीं चौथा है मिलिशिया, तो ये एक प्रकार से प्राइवेट आर्मी के जो मेंबर्स होते हैं उनको एनरोल करता है, उनको अपने साथ जोड़ता है, जैसे कि मिलिट्री लाइंस पे होता है। आप इसके नाम से भी इसका पता लगा सकते हैं। तो इसके एग्जाम्पल है नाजी पार्टी जर्मनी में, रेड आर्मी माओ की, और वहीं स्ट्रोम ट्रूप्स हिटलर के। तो ये इसके बेस्ट एग्जाम्पल्स हैं। एरिया के आधार पर Maurice Duverger ने दो प्रकार की Political Parties की क्लासिफिकेशन की है, जिनमें पहली आती है Cadre Party और दूसरी आती है Mass Party. जब हम बात करते हैं Cadre Party की, तो ये बेसिकली एक पार्टी ऑफ नॉवेल्स है, यानी कि जो नॉवेल पीपल हैं उनकी पार्टी है, जो कि चॉइस में बिलीव करती है, इलेक्शन में बिलीव नहीं करती है और इसको गाइडेड किया जाता है जो इलीट प्रोफेशनल्स होते हैं उनके द्वारा, और ये केवल इलेक्शन में ही एक्टिविज्म करती है और आइडियोलॉजी की इसमें इंपॉर्टेंस रहती है। और ख़ास बात यह है कि जो यूनिवर्सल सफरेज था उससे पहले ये पाई जाती थी, यानी कि जो नाइनटीन सेंचुरी है उससे पहले ये पाई जाती थी। और दूसरी बात यह है कि इसको जाना जाता है इलीट एंड Cacus Party के रूप में, और Maurice Duverger ने इसे कहा है वीक एक्सप्रेशन, यानी कि जो कमज़ोर अभिव्यक्ति है उसको इन्होंने Cadre Party के रूप में देखा है। और इसके अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करें तो इसमें एग्जाम्पल हैं British and Canadian Conservative parties, वहीं Nazi parties, fascist parties, leftist and US जो Political Parties है उनको भी हम Cadre Party के रूप में जानते हैं। वहीं दूसरी तरफ जब हम बात करते हैं Mass Party की, तो ये पार्टी ऑफ द पीपल है, यानी कि लोगों की पार्टी है। और दूसरी बात यह है कि ये इलेक्शन में विश्वास रखती है, चॉइस में नहीं, और इसमें व्यापक मात्रा में मेंबरशिप होती है और लोगों की इसमें पार्टिसिपेशन होती है, हमेशा होती है, और हायर पीपल पार्टिसिपेशन होती है, लोगों का एक्टिविज्म होता है। और इसी वजह से डुवर्जर ने Mass Party को कहा है स्ट्रॉन्ग एक्सप्रेशन, यानी कि ताकतवर अभिव्यक्ति कहा है। और अगर हम इसके एग्जाम्पल्स देखें तो आईएनसी इंडिया में जो आज़ादी के बाद रही है, शुरू के दो तीन दशक में रही है, और लेबर पार्टी इन यूके को जो है हम Mass Party कह सकते हैं। Maurice Duverger ने Political Parties को डिफाइन करते हुए कहा है कि Political Parties एक ऐसे ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप होते हैं जिनका प्रमुख उद्देश्य पॉलिटिकल सिस्टम के अंतर्गत पावर को एक्सरसाइज करना है, उसको अचीव करना है, यानी कि पावर को प्राप्त करना है और उसका प्रयोग करना है, जिसे इन्होंने Political Parties कहा है। Political Parties के अगले थिंकर का नाम आता है Gioveni Sartori. तो जब हम बात करते हैं सार्टोरी की, तो ये एक इटालियन पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं जिन्होंने कई चीज़ों जैसे कि democracy, political parties, comparative politics के ऊपर काफ़ी काम किया। इनकी काफ़ी स्पेशलाइजेशन रही है और इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं जिनमें पहला आता है parties and party system, a framework of analysis, दूसरा वर्क आता है डेमोक्रेटिक थ्योरी, अगला वर्क आता है the theory of democracy revisited, और अगला वर्क आता है the typology of political system. तो ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं जिनको आपको अच्छे से नोट करना है। Gioveni Sartori ने एक इंपॉर्टेंट थ्योरी दी जिसे कि स्पेशल थ्योरी कहा जाता है। तो जब हम बात करते हैं स्पेशल थ्योरी की, तो ये एक प्रकार से वोटिंग की एक ऐसी थ्योरी है जो इस बात की वकालत करती है या फिर इस विचार पर आधारित है कि लोग जो वोट देते हैं वे सेल्फ इंटरेस्टेड चॉइस के आधार पर वोट देते हैं, यानी कि उनकी अपनी इच्छा होती है। और इसमें दूसरी बात यह है कि वोटर्स जो होते हैं वे अपना वोट इस आधार पर कास्ट करते हैं, देते हैं कि जो एक कैंडिडेट होते हैं या फिर जो पॉलिटिकल पार्टी होती है उनका इवैल्यूएशन करते हैं कि उनकी क्या अप्रोच है, उनकी क्या स्किल है, उनका मैनिफेस्टो क्या है, उनकी पॉलिसीज़ क्या क्या है, तो उसके आधार पर ही जो है वे अपना वोट कास्ट करते हैं। सार्टोरी ने अपनी प्रमुख कृति the typology of party system में Political parties को क्लासिफिकेशन दिया है तीन आधारों पर, अर्थात इन्होंने तीन आधारों पर Political parties की क्लासिफिकेशन की बात की है, जिनमें पहली आती है नंबर ऑफ Political parties, यानी कि किसी देश की दलीय व्यवस्था में कौन-कौन सी या कितनी मात्रा में पार्टीज पाई जाती है, एक, दो, तीन या इससे अधिक। दूसरा है आइडियोलॉजी ऑफ Political parties, यानी किसी देश की जो दलीय व्यवस्था है वहाँ पर जो Political parties है उनकी विचारधाराएं क्या है, क्या राइटिस्ट है, लेफ्टिस्ट है या फिर सेंट्रिस्ट है। वहीं तीसरे प्रकार का जो क्लासिफिकेशन है वो है the amount of fragmentation in the parties, यानी कि जो पार्टीज होती है उसमें जो फ्रेगमेंटेशन होता है, विखंडन होता है, उसकी मात्रा कितनी है। वहीं दूसरी तरफ सार्टोरी ने पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो मल्टी पार्टी सिस्टम है उसको दो आधारों पर क्लासिफाइड किया है और इसके लिए इन्होंने वेस्टर्न यूरोप का रेफरेंस दिया है। तो इनमें दो प्रकार की है, जिनमें पहली है मॉडर्न प्लूरलिस्टिक सिस्टम, वहीं दूसरा है पोलराइज्ड प्लूरलिस्टिक सिस्टम। तो जब हम बात करते हैं मॉडर्न प्लूरलिस्टिक सिस्टम की, तो इसमें ये देखा जाता है कि जो Political parties होती है वे बड़ी संख्या में होती है। दूसरा पॉइंट ये है कि formation of stable governments by mutual agreements. तो इसमें क्या होता है कि स्टेबल गवर्नमेंट की स्थापना की जाती है पार्टीज़ के द्वारा आपस में म्यूचुअल एग्रीमेंट के द्वारा। और ख़ास बात यह है कि इसमें पब्लिक इंटरेस्ट पहले आता है और पार्टी जो इंटरेस्ट है वो बाद में आता है। और लैक ऑफ आइडियोलॉजिकल फैनेटिसिज्म इसमें देखा जाता है, यानी कि जो एक वैचारिक कट्टरता होती है इसकी इसमें कमी पाई जाती है। वहीं दूसरी तरफ पोलराइज्ड प्लूरलिस्टिक सिस्टम में अगर हम देखें तो इसमें दो राजनीतिक दल होते हैं मुख्यतः और छोटे-छोटे दूसरे दल होते हैं। और ख़ास बात यह है कि इसमें इंस्टेबल गवर्नमेंट्स पाई जाती है क्योंकि इसमें कोई म्यूचुअल एग्रीमेंट नहीं होता है पॉलिटिकल पार्टी के बीच। और ख़ास बात यह है कि इसमें पार्टी पहले आती है और जो पब्लिक इंटरेस्ट है वो बाद में आता है। और इसमें आइडियोलॉजिकल फैनेटिसिज्म पाया जाता है, यानी कि इसमें वैचारिक कट्टरता पाई जाती है क्योंकि इसमें प्रमुखतया दो दल होते हैं जिनके बीच वैचारिक लड़ाई होती है। वहीं दूसरी तरफ Joseph La Polambara and Myron Wiener ने भी Political parties के ऊपर काफ़ी काम किया। इन्होंने संयुक्त रूप से एक इम्पोर्टेंट बुक लिखी जिसका नाम है political parties and political development, जिसमें इन्होंने two types of political parties and competitive system की बात की। तो ये दो प्रकार से हैं। पहला है turn over and hegemonic. Turn over and hegemonic party ऐसी होती है जिनकी पूरी सोसाइटी में दबदबा होता है, जहां पर ओपन कॉम्पिटिटिव सिस्टम नहीं पाया जाता है और कोई विरोधी दल नहीं पाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए नाजी, फासिस्ट पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी इसमें शामिल होती है। वहीं दूसरी तरफ आइडियोलॉजिकल एंड प्रैग्मेटिक पार्टी ऐसी होती है जिनकी विशेष विचारधारा होती है जो व्यवहारिकता पर बल देती है। यहाँ पर ओपन कॉम्पिटिटिव सिस्टम पाया जाता है, यानी कि Political Parties आपस में खुले रूप में प्रतियोगिता करती है और ये जो डेमोक्रेटिक या फिर पार्लियामेंट्री सिस्टम जहाँ पर होता है वहाँ पर अधिकतर देखी जाती है, जैसे कि यूके में, यूएसए में, इंडिया में। Political parties के अगले थिंकर का नाम है गैब्रियल Almond. तो गैब्रियल Almond ने अपनी प्रमुख कृति पॉलिटिक्स ऑफ डेवलपिंग एरियाज में चार प्रकार की Political Parties के बारे में बात की है, जिनमें पहली आती है अथॉरिटेरियन पार्टी सिस्टम। तो ये एक ऐसे प्रकार का पार्टी सिस्टम होता है जहां पर पूरी अथॉरिटी एक ही पार्टी के हाथ में होती है और कोई भी विरोधी दल नहीं पाया जाता है और पूरे सोसाइटी में एक ही पार्टी का कंट्रोल होता है। एग्जाम्पल के लिए कम्युनिस्ट पार्टी, नाजी पार्टी और फासिस्ट पार्टी। वहीं दूसरे प्रकार का पार्टी सिस्टम है dominant non authoritarian party system. यहाँ पर डेमोक्रेटिक रिजीम होते हुए भी बहुत सारी पार्टीज पाई जाती है, लेकिन एक ही पार्टी का दबदबा होता है, डोमिनेंस होता है। जैसे कि इंडिया में पोस्ट इंडिपेंडेंस कांग्रेस सिस्टम पाया जाता था, जिसको कि रजनी कोठारी ने कहा था, यानी कि कांग्रेस पार्टी का ही दबदबा था, जिसे मॉरिस जोन्स ने वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम कहा। वहीं तीसरा है कॉम्पिटिटिव टू पार्टी सिस्टम। इसमें दो ही दल प्रमुखता पाया जाते हैं किसी भी देश में और उनकी ही लड़ाई होती है सत्ता की प्राप्ति के लिए। एग्जाम्पल के लिए यूएसए में डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिकन पार्टी, वहीं यूके में Labour party and Conservative party. वहीं अगला है कॉम्पिटिटिव मल्टी पार्टी सिस्टम। ये ऐसा सिस्टम होता है जहां पर बहुत सारी यानी कि बहुदलीय प्रणाली होती है, बहुत सारे दल आपस में सत्ता की प्राप्ति के लिए लड़ते हैं। Political parties के अगले स्कॉलर का नाम है Alan R Ball. तो Alan R Ball ने अपनी प्रमुख कृति British political parties the emergence of modern political parties में सात प्रकार की Political Parties की बात की है, जिनमें पहली आती है अनक्लियर टू पार्टी सिस्टम, यानी कि यहाँ पर दो दल तो होते हैं लेकिन इसके साथ साथ दूसरे भी छोटे मोटे दल होते हैं, जिसकी वजह से इसको अनक्लियर टू पार्टी सिस्टम कहा जाता है। वहीं अगला है क्लियर टू पार्टी सिस्टम, यानी कि जहाँ पर क्लियर जो है यानी कि साफ साफ दो दल दिखाई पड़ते हैं, जैसे कि यूएसए में डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिकन पार्टी है। वहीं अगला है वर्किंग मल्टी पार्टी सिस्टम, यानी कि जहां पर बहुत सारे दल काम करते हैं, जैसे इंडिया में हमने देखा। वहीं अगला है अनस्टेबल मल्टी पार्टी सिस्टम, यानी कि किसी एक ऐसे देश में जहां पर राजनीतिक दल तो बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं लेकिन अस्थिर सरकारें बनती है, यानी कि वहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहती है, जैसा कि इंडिया में हमने नाइनटीन नाइन्टीज़ के डिकेट में देखा था।
वहीं अगला है इफेक्टिव पार्टी सिस्टम। इसमें जो पार्टीज होती हैं, चाहे द्विदलीय हो या फिर बहुदलीय हो, यहाँ पर इफेक्टिव सरकार बनती है, यानी कि यहाँ पर लोग पार्टिसिपेट करते हैं, स्थिर सरकारें बनती है। और अगला है वन पार्टी सिस्टम, यानी कि जहाँ पर केवल एक ही दल पाया जाता है, विरोधी दल नहीं होते हैं, जैसा कि कम्युनिस्ट रिजीम में होता है, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी इसका एग्जाम्पल हो सकता है। वहीं अगला है टोटलिटेरियन पार्टी सिस्टम, यानी कि जहां पर दल का संपूर्ण नियंत्रण होता है। इसमें नाजी पार्टी या फिर फासिस्ट रिजीम में जो फासिस्ट पार्टी है उसको हम इसमें रख सकते हैं। Political parties के अगले स्कॉलर का नाम है Jean Blondel. तो इन्होंने अपनी प्रमुख कृति political parties a genuine case for discontent, जो कि 1978 में पब्लिश होती है, इसमें इन्होंने five types of political parties की बात की है, जिनमें पहली आती है वन पार्टी सिस्टम, यानी कि जहां पर केवल एक ही दल पाया जाता है, कोई विरोधी दल नहीं पाया जाता है, जैसे कि कम्युनिस्ट रिजीम में कम्युनिस्ट पार्टी होती है। वहीं दूसरा है टू पार्टी सिस्टम, यानी कि जहां पर दो दलीय व्यवस्था पाई जाती है, जैसे कि यूके में या फिर यूएसए में। वहीं तीसरा है two and half party system. इसमें क्या होता है कि टू पार्टी तो मेजरली इसमें डोमिनेट करती है पार्टी सिस्टम को, लेकिन तीसरी जो पार्टी होती है उसका रोल भी काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि कभी-कभार वो भी बहुत ज़्यादा सीट्स को गेन कर लेती है, इसीलिए इसको two and half party system कहा जाता है। जैसा कि Jean Blondel ने जर्मनी की जो दलीय व्यवस्था है उसको two and half party system कहा है। और नोट करने वाली बात यह है कि कभी-कभार यूएसए की जो पार्टी सिस्टम है उसको भी two and half party system कहते हैं। वहीं अगली है वन पार्टी डोमिनेंस, यानी कि जहां पर बहुत सारे दल होते हैं लेकिन एक ही दल का प्रभुत्व होता है, डोमिनेंस होता है, जैसा कि हमने इंडिया में पोस्ट इंडिपेंडेंस में देखा था, जहां पर कांग्रेस पार्टी की ही हेजेमनी थी, डोमिनेंस था। और अगला है इवन मल्टी पार्टी सिस्टम। इसमें ये होता है कि दल तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन इसमें ये होता है कि जितने भी दल हैं उनके समान आइडियोलॉजिकल व्यूज़ होते हैं, ओरिएंटेशन होता है, यानी कि जो पॉलिटिकल ओरिएंटेशन है वो एक समान होता है, उनकी वैल्यूज़, उनके नॉर्म्स एक समान होते हैं, एटीट्यूड एक समान होता है, उनका जो मैनिफेस्टो है वो भी एक समान होता है, यानी कि कोई ज़्यादा आइडियोलॉजिकल डिफरेंस नहीं होते हैं, तो इसको इवन मल्टी पार्टी सिस्टम कहा जाता है। अगले स्कॉलर का नाम है ऑटो किर्चाइमर। तो जब हम बात करते हैं ऑटो किर्चाइमर की, तो ये जर्मन ज्यूरिस्ट रहे हैं जो कि जूइस एंसेस्ट्री रहे हैं, यानी कि जूइस वंश के ये रहे हैं, और ये पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं फ्रैंकफर्ट स्कूल के, जहां पर इन्होंने स्टेट थ्योरी और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म और Political parties पे काफ़ी काम किया था। इन्होंने एक कोट दी जिसमें इन्होंने कहा है कि after the second world war the ideological and theoretical division among all parties in Europe is becoming minimal. Parties are giving up ideological bigotry to attract more and more voters. तो बेसिकली इसमें ये कह रहे हैं कि यूरोपियन जो कंट्रीज़ है वहाँ पर सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद Political Parties के बीच जो आइडियोलॉजिकल एंड थ्योरेटिकल डिवीज़न है वो ख़त्म हो गए हैं, बहुत कम हो गए हैं। और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि वहाँ की जो Political Parties है लोगों को लुभाने के लिए, अधिक से अधिक वोटर्स को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए जो एक वैचारिक मतभेद होता है उसको त्याग रहे हैं। नोट करने वाली बात यह है कि ऑटो किर्चाइमर ने एक इम्पॉर्टेंट शब्दावली को कॉइंड किया था जिसका नाम है Catch All Parties. तो जब हम बात करते हैं कैच ऑल पार्टी की तो ये एक प्रकार की ऐसी पार्टीज होती है जो यह कोशिश करती है कि समाज के सभी सेक्शन या फिर क्लास से अधिक से अधिक वोटर्स को प्राप्त किया जाए, यानी कि वोटर्स का सपोर्ट लिया जाए और अधिक से अधिक वोट्स प्राप्त किए जाएं। तो इस प्रकार से इस थ्योरी को विग टेंट थ्योरी भी कहा जाता है। आपने इंडिया के संदर्भ में सुना ही होगा कि आईएनसी को शुरू शुरू में पामर और पार्किंस ने एम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन कहा था, क्योंकि कांग्रेस के साथ उस समय विभिन्न धर्मों, विभिन्न जातियों के लोग जुड़े थे, विभिन्न वर्गों के लोग जुड़े थे, तो इस वजह से उसको भी एम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता था। अगले स्कॉलर का नाम आता है सिगमंड न्यूमैन। तो सिगमंड न्यूमैन एक जर्मन पॉलिटिकल फिलोसोफर रहे हैं, साइंटिस्ट रहे हैं और सोशियोलॉजिस्ट रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने Political Parties की जो बात की है उसमें इन्होंने दो तरह की Political Parties की बात की है, जिनमें पहली आती है रिप्रेजेंटेशनल पार्टीज़। इसकी खास बात यह है कि ये केवल इलेक्शन के टाइम ही एक्टिव रहती है और इसमें डिस्क्लोजर ऑफ पब्लिक ओपिनियन होता है, यानी कि लोगों को इसमें राय देने का ज़्यादा कोई अवसर नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए यूएसए हैं। वैसे भी यूएसए के संदर्भ में Almond ने एक इम्पॉर्टेंट थ्योरी दी थी जिसका नाम है स्लीपिंग डॉग्स थ्योरी, और इसके जो की सपोर्टर रहे हैं वह है Schumpeter, Dahl and Anthony Downs. वहीं दूसरी तरफ जब हम बात करें इंटीग्रेटेड पार्टीज़ की तो इसकी खास बात यह है कि ये ऑलवेज एक्टिव रहती है इलेक्शंस में, यानी कि कुछ समय के लिए ये एक्टिव ना रहकर हमेशा एक्टिव रहती है और इसमें पब्लिक ओपिनियन को अधिमान दिया जाता है, यानी कि क्रिएशन ऑफ पब्लिक ओपिनियन होता है। एग्जाम्पल के लिए इंडिया और ब्रिटेन इसके बहुत बड़े एग्जाम्पल माने जाते हैं, यानी कि इंडिया में इंटीग्रेटेड जो पार्टीज़ है उस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। वहीं दूसरी तरफ Kaare Strom ने भी तीन प्रकार की Political Parties के बारे में बात की है, यानी कि तीन आधारों पर तीन प्रकार की Political Parties होती है। जैसे पहली है ऑफिस सीकिंग, यानी कि ऐसी Political Parties जो हमेशा प्रयास करती है कि उन्हें ऑफिस मिले, यानी कि राजगद्दी मिले।
दूसरी है वोट सीकिंग, यानी कि ऐसी पार्टी जो अधिक से अधिक वोट प्राप्त करना चाहती है। और तीसरी जो Political Parties है वह ऐसी है जो सत्ता में आने के बाद पॉलिसी बनाना चाहती है, यानी कि पॉलिसी का निर्माण करना चाहती है, लोगों के लिए सुविधाएँ पॉलिसीज़ देना चाहती है, बनाना चाहती है। अगले इंपॉर्टेंट स्कॉलर का नाम आता है Katz and Mair. तो जब हम बात करते हैं Katz and Mair की, तो इन्होंने अपने प्रमुख एसे जिसका नाम है changing morals of party organisation and party democracy the emergence of the cartel party, जो कि 1995 में पब्लिश होती है, इसमें Katz और Mair ने एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट दिया जिसका नाम है Cartel Party. और इन्होंने इस कृति में चार प्रकार की Political Parties के बारे में जिक्र किया है, जिनमें पहली आती है Elite Party, दूसरी आती है Mass Party, तीसरी आती है Catch All Party और चौथी आती है Cartel Party. तो अब हम एक एक करके इन चार प्रकार की पार्टीज़ को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। पहली प्रकार की Political Party आती है Elite Party. तो इसकी जब हम बात करते हैं तो इसका उद्भव होता है नाइनटीन सेंचुरी में। और राइट टू सफरेज की अगर हम बात करें तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई मताधिकार नहीं था लोगों को। और ख़ास बात यह कि इसमें जो पॉलिटिकल डिस्ट्रीब्यूशन है वे हाईली रेस्ट्रिक्ट होते थे, लोगों को किसी भी तरह से पार्टिसिपेशन या ओपिनियन रखने की आज़ादी नहीं थी। अगर हम बात करें पॉलिटिक्स के प्रिंसिपल गोल की, तो इसमें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रिविलेजेस था, यानी कि जो इलीट लोग थे उनको ही विशेषाधिकार थे। बेसिस ऑफ पार्टी कंपटीशन की अगर हम बात करें तो इसमें एस्क्राइब्ड स्टेटस था, यानी कि जो Elite Party के लोग हैं उनका ही स्टेटस था। और अगर हम इलेक्शन कंपटीशन के पैटर्न की बात करें तो ये मैनेज था, यानी कि Elite Party के द्वारा ही मैनेज किया जाता था, लोगों तक इसकी कोई पहुंच नहीं थी। अगर हम बात करें कैरेक्टर ऑफ मेंबरशिप की तो स्मॉल था, इलिटिस्ट था, क्योंकि ये इलीट लोगों की ही पार्टी थी। और पार्टी चैनल ऑफ कम्युनिकेशन की बात करें तो इसमें इंटरपर्सनल नेटवर्क होता था, यानी कि लोगों तक किसी भी प्रकार के कम्युनिकेशन की पहुंच नहीं थी, केवल इलीट लोग ही आपस में कम्युनिकेशन करते थे, पार्टिसिपेशन करते थे। और अगर बात करें हम रिप्रेजेंटेटिव स्टाइल की, तो ये ट्रस्टी के रूप में भूमिका निभाती थी, क्योंकि इसका कोई विशेष या फिर गहन रूप से कोई क्षेत्र या फिर ऐसा दायरा नहीं था जहां पर लोगों की पहुंच हो सके, लोग एक्सेस कर सके चीज़ों को, लोग पार्टिसिपेट कर सकें। दूसरे प्रकार की Political Party आती है Mass Party. तो इसका जो एमरजेंस है वो होता है 1880 से 1960 के बीच में। अगर हम बात करें राइट टू सफरेज की, तो इसमें लोगों को एनफ्रेंचाइजमेंट और मास सफरेज ज़रूर दिया गया था। और अगर हम बात करें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉलिटिक्स, यानी कि पॉलिटिकल जो पार्टिसिपेशन, तो इसमें ज़रूर लोगों को पार्टिसिपेशन के अधिकार दिए गए थे। प्रिंसिपल गोल ऑफ अगर पॉलिटिक्स की अगर हम बात करें तो इसमें सोशल रिफॉर्मेशन था। और बेसिस ऑफ पार्टी कंपटीशन की अगर हम बात करें तो रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी थी। और वहीं पैटर्न ऑफ इलेक्टोरल कंपटीशन की बात करें तो मोबिलाइजेशन थी, यानी कि लोग इसमें काफ़ी हद तक जुड़ते थे, पूरे के पूरे जो लोग हैं सोसाइटी में अधिक से अधिक जुड़ते थे। और अगर हम बात करें कैरेक्टर ऑफ मेंबरशिप की, तो इसमें जो मेंबरशिप है वो लार्ज मात्रा में थे, होमोजीनियस जो पीपल है वो काफ़ी मात्रा में जुड़े होते थे। और पार्टी चैनल ऑफ कम्युनिकेशन की अगर हम बात करें तो ये जो कम्युनिकेशन का चैनल है लोगों को ये प्रोवाइड करता था, यानी कि लोग भी पार्टिसिपेट कर सकते थे, कम्युनिकेट कर सकते थे, अपने विचार रख सकते थे। और अगर हम बात करें रिप्रेजेंटेटिव स्टाइल की तो ये डेलीगेट था, यानी कि यहाँ पर जो लोग हैं वो मिलते थे, बैठ के करते थे, अपना जो प्रतिनिधि है इसमें चुनते थे। अगले प्रकार की Political Party आती है Catch All Party की। तो जब हम बात करते हैं Catch All Party की तो इसका उद्भव होता है पोस्ट 1945। और अगर हम बात करें इसके राइट टू सफरेज की तो इसमें लोगों को ज़रूर मताधिकार दिया गया था। Level of distribution of politically restricted की अगर हम बात करें तो लेस कंसंट्रेटेड थी, यानी कि इसमें पॉलिटिकल रेस्ट्रिक्शन जो है वो बहुत कम थी, नाम मात्र थी। और वहीं अगर बात करें हम प्रिंसिपल गोल ऑफ पॉलिटिक्स की तो सोशल एमेलियोरेशन थे, यानी कि समाज के जो विभिन्न वर्ग है वहाँ तक इसकी पहुँच होना। बेसिस ऑफ पार्टी कंपटीशन की अगर हम बात करें पॉलिसी इफेक्टिवनेस थी। पैटर्न ऑफ इलेक्टोरल कंपटीशन की अगर हम बात करें तो बड़ी मात्रा में यहाँ पर कंपटीशन होता था। कैरेक्टर ऑफ मेंबरशिप की अगर बात करें तो ओपन टू ऑल था, एनकरेज था, यानी कि यहाँ पर सभी लोग जो है वो जुड़ सकते थे, सभी लोग Political Party से जुड़ सकते थे। पार्टी चैनल ऑफ कम्युनिकेशन की बात करें तो party competes for access to non party channels of communication, यानी कि इसमें कम्युनिकेशन बड़ी मात्रा में था। पार्टीज जो है वो कम्युनिकेट कर सकती थी लोग, और लोग भी पार्टी के साथ कम्युनिकेशन के द्वारा जुड़ सकते थे, पार्टिसिपेशन कर सकते थे। और अगर हम बात करें रिप्रेजेंटेटिव स्टाइल तो इसका जो रिप्रेजेंटेटिव स्टाइल था वो एंटरप्रेन्योर था, यानी कि उद्यमी के रूप में इसकी भूमिका थी, क्योंकि ये समाज के जितने भी वर्ग है, चाहे वो कास्टेज हो चाहे वो क्लासेज हो, उनको अपने साथ जोड़ने की बात करता है। नेक्स्ट टाइप की Political Party आती है Cartel Party. तो Katz and Mair ने 2018 में अपनी एक बुक लिखी democracy and the cartelisation of political parties. हालांकि इससे पहले 1992 में इन दोनों ने अर्थात Katz and Mair ने जो शब्दावली है Cartel Party उसको कॉइंड किया था। और ख़ास बात यह है कि जो Cartel Party है उसको कंडक्ट किया जाता है प्रोफेशनल पॉलिटिशियंस, जो कि एक व्यापारिक संघ की तरह इसमें रोल प्ले करते हैं, यानी कि जो स्टेट का जो फाइनेंशियल सपोर्ट है या फिर जो स्टेट के रिसोर्सेज है उसके द्वारा ही ये पार्टी चलाई जाती है, उसके द्वारा ही ये पार्टी अपनी एक्टिविटीज़ को करती है। और ख़ास बात ये भी है कि ये फोकस करती है कॉपरेशन पर एंड कोल्यूजन पर, ना कि कंपटीशन पर, जिस तरह से Mass Party में किया जाता है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो Catch All Parties है उसका एक मॉडिफाइड फॉर्म है, एक इसका जो है एक अगला फॉर्म है, यानी कि Catch All Party जो थी उसको रिफॉर्म करके इसको एक मॉडिफाई करके Cartel Party का कॉन्सेप्ट Katz and Mair के द्वारा दिया गया था। वैसे भी अगर हम Katz and Mair की बात करें तो इन्होंने यूरोपियन पार्टीज़ के बारे में कहा भी था कि वहाँ पर जो Political Parties में पार्टिसिपेशन या फिर जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है वो डिक्लाइन हो रही है और जिस वजह से जो Mass Parties है उनका रिलेवेंस कम हो रहा है, तो उस वजह से जो Cartel Party है वो एमर्ज हो रही है। तो Cartel Party के बारे में नोट करने वाली बात यह है कि ये एक व्यावसायिक संघ की तरह काम करती है जो कि कंपटीशन में ज़्यादा फोकस ना करके कॉपरेशन या फिर कल्यूजन पर ज़्यादा फोकस करती है। पॉलिटिकल पार्टी के अगले थिंकर का नाम आता है लेनिन। तो लेनिन ने अपने प्रमुख वर्क जिसका नाम है what is to be done, जो कि 1902 में पब्लिश होती है, इसमें इन्होंने कहा था कि आइडियोलॉजी जो है वो प्रोलेटरेट क्लास के लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आइडियोलॉजी प्रोलेटरेट क्लास की मुक्ति के लिए और उनके गोल को अचीव करने के लिए एक बहुत बड़ा टूल साबित हो सकता है। और इन्होंने फेमसली कहा भी था कि proletariat class have to need of communist ideology as much as bourgeoisies have need to capitalist ideologies. तो इसमें बेसिकली ये कह रहे हैं कि जिस तरह से जो कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी होती है उसकी ज़रूरत बुर्जुआ क्लास को पड़ती है, उसी तरह से जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी है उसकी ज़रूरत पड़ती है प्रोलेटरेट क्लास को। वहीं नोट करने वाली बात यह भी है कि लेनिन ने अपने 1905 के जो पार्टी ऑर्गेनाइजेशन के जो कैंपेन था उसमें इन्होंने एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट दिया जिसका नाम है डेमोक्रेटिक सेंट्रिसिज्म। तो इसमें बेसिकली ये कहते हैं कि जो पार्टीज़ है या फिर पार्टी पॉलिटिक्स है वहाँ पर डेमोक्रेसी तो होगी, लेकिन वहाँ पे क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी का रोल होगा इसीलिए वहाँ पे डेमोक्रेटिक सेंट्रिसिज्म होगा। यानी कि पार्टी का जो लीडर है वो चुना तो लोगों के द्वारा पार्टी के अंदर चुना जाएगा, लेकिन वहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी का ही रोल होगा, यानी कि सभी मेंबर्स के लिए कम्युनिस्ट पार्टी का जो ऑर्डर है या फिर आदेश है वो बाध्यकारी होगा। और दूसरी इम्पोर्टेंट बात यह भी है कि लेनिन ने रोल ऑफ कम्युनिस्ट पार्टी की बात की है। इन्होंने कहा है कि जो कम्युनिस्ट पार्टी होगी उसका बहुत बड़ा रोल होगा, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी ही प्रोलेटरेट क्लास के जो लोग हैं उनके अंदर एक क्लास कॉन्शियसनेस विकसित करेगी। इस प्रकार से जो क्लास कॉन्शियसनेस है वो मार्क्स की तरह अंदर से नहीं आएगी बल्कि बाहर से आएगी और उसको बाहर से लाने का काम कम्युनिस्ट पार्टी करेगी। कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर जो लीडर होंगे वे करेंगे। Political parties के अगले स्कॉलर का नाम आता है रॉबर्ट मिशेल्स। तो Robert Michels German born Italian political scholar रहे हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं, पॉलिटिकल सोशियोलॉजिस्ट रहे हैं, जिन्होंने इलीट थ्योरी में काफ़ी कंट्रीब्यूट किया और इन्होंने ये बताने का प्रयास किया कि जो इंटेलेक्चुअल इलीट्स होते हैं उनका पॉलिटिकल बिहेवियर कैसा रहता है। और ख़ास बात ये भी है कि ये इटालियन स्कूल ऑफ इलिटिज्म से जुड़े रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट दिया जिसका नाम है आयरन लॉ ऑफ ऑलिगार्की। तो इस लॉ में बेसिकली ये कहते हैं कि शासन का चाहे कोई भी रूप हो, चाहे डेमोक्रेसी हो, मोनार्की हो, एरिस्टोक्रेसी हो या फिर कोई भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो, वहाँ पर केवल गिने चुने लोगों का ही शासन रहता है, उनकी ही सत्ता रहती है। और ये जो गिने चुने लोग होते हैं ये इलीट लोग होते हैं, पावरफुल लोग होते हैं, और इसी को इन्होंने आयरन लॉ ऑफ ऑलिगार्की कहा है। और ख़ास बात ये भी है कि इन्होंने अपना जो अध्ययन है यानी कि स्टडी है Political parties की, उसको करने के लिए इन्होंने केस स्टडी की जर्मन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी की। अब हम बात कर लेते हैं कि Political parties के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं जो Political parties करती है। तो इनमें पहला जो काम होता है वो ये होता है कि Political parties लोकमत का निर्माण करती है और लोगों के अंदर जो कॉन्शियसनेस होती है, चेतना होती है, यानी कि राजनीतिक जो चेतना होती है जिसको हम पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस कहते हैं, उसको विकसित करना होता है। दूसरा जो इसका काम होता है वो फाइट इलेक्शंस होता है, यानी कि चुनाव को लड़ना। तीसरा जो इसका काम होता है वो होता है हित समूहन, यानी कि लोगों के जो हित होता है उनको समझना है, उनको सरकार के सामने रखना होता है। वहीं अगला है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन एंड मॉडर्नाइजेशन, यानी कि लोग किस तरह से पॉलिटिकल नॉर्म्स को देखते हैं, वैल्यूज़ को देखते हैं, या एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को ग्रहण करते हैं, ये जो भावना है ये भी Political parties ही पैदा करती है। और साथ में जो पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन है, यानी कि चुनाव के नए-नए तरीके हैं, पार्टिसिपेशन के नए-नए तरीके हैं, उसको भी लाना, उसके अंदर भी जागृति पैदा करना जो काम है वो Political parties ही करती है। वहीं इसका अगला जो काम है वो है रिक्रूटिंग पॉलिटिकल लीडर्स, यानी कि जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं उनकी नियुक्ति करना, उनको रिक्रूट करना भी Political parties का ही काम है। वहीं इसका अगला जो काम है वो है फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट, यानी कि मेजॉरिटी करके लोगों का समर्थन प्राप्त करके सरकार की स्थापना करना भी इसका काम होता है। वहीं इसका जो अगला काम होता है वो होता है link between people and government, यानी कि जो गवर्नमेंट है, जो ऐसे विपक्षी दल हैं, वे लोगों और सरकार के बीच एक लिंक का काम करेगा, ब्रिज का काम करेगा, यानी कि जो सरकार की पॉलिसीज़ है वो लोगों तक पहुंचाने का काम करेगा और जो लोगों की डिमांड है उनको गवर्नमेंट तक पहुंचाने का काम करेगा। तो ये है Political parties के कुछ इम्पोर्टेंट फंक्शंस। वी ओ की ने अपनी प्रमुख कृति जिसका नाम है politics parties and pressure groups, जो कि 1964 में फिफ्थ एडिशन के रूप में पब्लिश होती है, उसमें इन्होंने Political parties के तीन प्रमुख कार्य का जिक्र किया, जिनमें पहला आता है पार्टी इन द इलेक्टोरेट, दूसरा आता है पार्टी इन गवर्नमेंट और तीसरा आता है पार्टी इन ऑर्गेनाइजेशन की। तो जब हम बात करते हैं पार्टी इन इलेक्टोरेट की, तो इसमें ये कहते हैं कि जो पार्टीज़ होती है उनका प्रमुख कार्य चुनाव लड़ना होता है, चुनाव कैंपेन करना होता है। और दूसरा है पार्टी इन गवर्नमेंट, जिसमें कि पार्टीज़ इलेक्शन लड़के सरकार बनाने का प्रयास करती है और कार्यपालिका के रूप में कार्य करती है। वहीं तीसरा है पार्टी इन ऑर्गेनाइजेशन, इसमें ये एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में लोगों के लिए एक ओपिनियन का काम करती है, यानी कि पब्लिक ओपिनियन क्रिएट करती है, लोगों को रिप्रेजेंट करती है, लोगों का जो हित समूहन है उसका प्रतिनिधित्व करती है और साथ में जो सिटीजन्स हैं और गवर्नमेंट है उनके बीच एक नेगोशिएशन, एक कम्युनिकेशन चैनल के रूप में काम करती है। अब हम ये समझ लेते हैं कि Political Parties की ओरिजिन से जुड़ी कौन-कौन सी थ्योरीज रही है। तो इनमें सबसे पहली थ्योरी आती है थ्योरी ऑफ हिस्टोरिकल क्राइसिस की। तो इसके जो जन्मदाता रहे हैं, यानी कि जिन्होंने इसे दिया है, उनका नाम है पोलम्बरा एंड वीनर। तो इसकी मान्यता ये रही है कि Political Parties का जो जन्म होता है वो कई वजहों से होता है, जिनमें economic, political and social crisis होते हैं। एग्जाम्पल के लिए इंडिया में जो आईएनसी का जन्म हुआ वो ड्यू टू कॉलोनियलिज्म हुआ, वहीं यूके में लेबर पार्टी का जन्म ड्यू टू कैपिटलिज्म हुआ, वहीं कम्युनिस्ट पार्टी का जन्म भी ड्यू टू कैपिटलिज्म हुआ। तो इस तरह से जो ये पार्टीज है ये हिस्टोरिकल क्राइसिस की वजह से जन्म लेती है। Political parties के ओरिजिन की जो सेकंड थ्योरी है इसका नाम है इंस्टीट्यूशनल थ्योरी। तो इस थ्योरी को दिया गया है Maurice Duverger के द्वारा, यानी कि Maurice Duverger ही इसके प्रतिपादक रहे हैं। और इसकी खास बात यह है कि जो Political Parties है इनका जन्म होता है कुछ इंस्टीट्यूशंस के अंदर, यानी कि ये इंटरनल पार्टी होती है। और Maurice Duverger ने कहा भी है कि parties in Britain originated from within parliament, यानी कि जो ब्रिटेन में Political Parties है उसका जन्म ब्रिटिश जो पार्लियामेंट है उसके अंदर ही हुआ है। तो इस प्रकार से जो इंस्टीट्यूशनल थ्योरी होती है उसमें जो Political Parties का जन्म होता है वो इंस्टीट्यूशंस के अंदर ही होता है, जैसा कि डुवर्जर ने ब्रिटेन के संदर्भ में कहा है। पॉलिटिकल पार्टी के ओरिजिन की अगली जो थ्योरी है इसका नाम है डेवलपमेंटल थ्योरी। तो इसका मानना ये है कि जो Political Parties हैं उनका विकास हुआ है, क्रमिक विकास हुआ है, यानी कि डेवलपमेंट हुआ है, यानी कि जैसे जैसे सोसाइटी का डेवलपमेंट होता है, सोसाइटी मॉडर्नाइज होती है, वैसे वैसे जो न्यू पार्टीज़ है उनका भी जन्म होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए ब्रिटेन में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन आया उसकी वजह से ब्रिटेन में लिबरल पार्टी का जन्म होता है। अब हम बात कर लेते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Political Parties की। तो इनमें सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं बेस्ड ऑन एरिया, यानी कि ऐसी पार्टी जो भौगोलिक आधार पर निर्धारित की गई है। तो इनमें सबसे पहली पार्टी आती है नेशनल पार्टीज़ और दूसरी आती है रीजनल पार्टीज़। रीजनल पार्टीज़ को हम कभी-कभार स्टेट पार्टीज़ भी कहते हैं। तो अगर हम इंडिया के संदर्भ में देखें तो नेशनल पार्टीज़ में कुछ इंपॉर्टेंट पार्टीज़ को शामिल किया जा सकता है, जैसे A I T C, B S P, B J P, C P I, C P I M, I N C, N C P and N P P. वहीं दूसरी तरफ रीजनल पार्टीज़ में हम कुछ पार्टीज़ को शामिल करते हैं इंडिया में, जैसे आम आदमी पार्टी।
Janata Dal Secular, A I D M K, D M K, Janata Dal United, R J D, T D P, Asom Gana Parishad, P D P, Jharkhand Mukti Morcha, Shiromani Akali Dal, Shiv Sena and Samajwadi Party. दूसरी तरह की Political Parties ऐसी होती है जो कि आइडियोलॉजी के बेस पे आधारित होती है। इनमें पहली आती है लेफ्टिस्ट पार्टीज, दूसरी आती है राइटिस्ट पार्टीज और तीसरी आती है सेंट्रलिस्ट पार्टीज की। अगर हम बात करें लेफ्टिस्ट पार्टीज की तो इनमें शामिल होती है कम्युनिस्ट पार्टीज, ऐसी पार्टी जो मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट आइडियोलॉजी या फिर ट्रेडिशन के बेस पर आधारित होती है, जिनका सपोर्ट वर्किंग क्लास होती है, वहीं पुअर फार्मर्स होते हैं। और अगर हम बात करें इसकी तो ये रेडिकल चेंज की बात करती है। वहीं दूसरी जो पार्टीज़ है वो आती है राइटिस्ट पार्टीज़। इनमें हम बीजेपी को, शिरोमणि अकाली दल को शामिल करते हैं इंडिया में, जो हिंदू नेशनलिज्म की बात करते हैं। और ख़ास बात यह है कि ये स्टेटस को यानी कि यथास्थिति पर बल देती है, किसी चेंज पर ये बल नहीं देती है, यानी कि ये कंजर्वेटिव टाइप पार्टी होती है। और दूसरी बात ये है इसमें इम्पोर्टेंट कि नाजी जो पार्टी है हिटलर की, उसको भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं। वहीं तीसरी आती है सेंट्रलिस्ट पार्टीज़, तो इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस को हम ऐड कर सकते हैं। वहीं एरिस्टोटेलियन यानी कि जो अरस्तु ने पॉलिटी की बात की थी, गोल्डन मीन की बात की थी, वो भी हम इसमें विचारधारा के रूप में ऐड कर सकते हैं। वहीं रजनी कोठारी ने जो कांग्रेस सिस्टम की बात की थी, उस तरह की जो बातें हैं, विचारधाराएं हैं, इसको भी हम ऐड कर सकते हैं। तीसरी तरह की जो Political Parties आती है वे होती है बेस्ड ऑन नंबर, यानी कि संख्या के आधार पर ही ये निर्धारित होती है, जिनमें पहली आती है वन पार्टी सिस्टम, दूसरी आती है टू पार्टी सिस्टम और तीसरी आती है मल्टी पार्टी सिस्टम। जैसे अगर हम बात करें वन पार्टी सिस्टम की तो इसमें कम्युनिस्ट जो पार्टीज होती है, जैसे चाइना में है, रशिया में है, क्यूबा में है, उस तरह की पार्टीज ही इसमें शामिल होती है। वहीं टू पार्टी सिस्टम की अगर हम बात करें तो इसमें मेजरली यानी कि मुख्यतः दो दल ही पाए जाते हैं, जैसे यूके में और यूएसए में। वहीं मल्टी पार्टी सिस्टम की अगर हम बात करें तो ये ऐसी पार्टीज़ होती है जहां पर किसी दलीय व्यवस्था में बहुत सारी पार्टीज़ या फिर दल पाए जाते हैं, जैसे कि India, Italy, France and Switzerland. वहीं अगर हम बात करें ऑर्गेनाइजेशन एंड मेंबरशिप के बेस पे तो Political Parties के अनेकों प्रकार पाए जाते हैं, जिनमें से पहला आता है प्रोटो पार्टी। तो जब हम बात करते हैं प्रोटो पार्टी की तो ये एक प्रकार के ग्रुप्स होते हैं और ख़ास बात यह है कि ये फाउंड किए जाते थे एंशिएंट एथेंस में, यानी कि एथेंस में ही ये छोटे-छोटे प्रोटो ग्रुप पाए जाते थे। और एक जो मॉडर्न एग्जाम्पल है इसका वो ये है कि टोरी और जो बिग पार्टी है वो ब्रिटेन में सेवेंटीथ सेंचुरी में एमर्ज होती है और ये भी एक प्रकार से प्रोटो पार्टी ही कही जाती है। वहीं ऑर्गेनाइजेशन एंड मेंबरशिप के बेस पे दूसरी तरह की पॉलिटिकल पार्टी आती है Cadre Party. तो इस पार्टी की खास बात यह है कि ये पार्टी ऑफ द नॉवेल्स होती है।
जो कि इलीट लोगों की पार्टी होती है और ये बिलीव करती है चॉइस में, यानी कि चयन में विश्वास करती है, इलेक्शन में नहीं, चुनाव में नहीं। और ये इलीट जो प्रोफेशनल्स होते हैं उनके द्वारा गाइडेड होती है। इलेक्शन के टाइम ही ये एक्टिविज्म दिखाती है, आइडियोलॉजी की इसमें इंपॉर्टेंस होती है। और ख़ास बात यह है कि जब लोगों को मताधिकार नहीं दिया गया था, यानी कि यूनिवर्सल सफरेज नहीं था, तो उस समय इसका विकास हुआ था और इसको जाना जाता है party as elite and caucus party. इसी वजह से Maurice Duverger ने इसे कहा था, यानी कि Cadre Party को कहा था वीक एक्सप्रेशन। और इसके अगर हम एग्जाम्पल्स की बात देखें तो British and Canadian Conservative Party, Nazi party and fascist party, leftists and US political parties को हम Cadre Party के एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन एंड मेंबरशिप के बेस में तीसरी प्रकार की Political Party आती है Mass Party. तो Mass Party जैसा कि आपको नाम से ही दिख रहा है, ये लोगों की पार्टी होती है, लोगों का दल होता है, जो कि बिलीव करता है इलेक्शन में, ना कि चॉइस में, यानी कि चुनाव में विश्वास करता है, चयन में नहीं। और इसमें व्यापक मात्रा में लोग जुड़ते हैं, व्यापक मात्रा में लोगों की मेंबरशिप होती है और हमेशा लोगों का इसमें एक्टिविज्म रहता है और लोग इसमें पार्टिसिपेशन करते हैं। इसी वजह से डुवर्जर ने Mass Party को स्ट्रॉन्ग एक्सप्रेशन की संज्ञा दी। इसके अगर हम एग्जाम्पल देखें तो इंडिया में आईएनसी और यूके में लेबर पार्टी इसके हम की एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन एंड मेंबरशिप के बेस में अगली पार्टी आती है Catch All Party. जैसा कि आप नाम से ही देख रहे हैं, ये एक ऐसी पार्टी है जो समाज के सभी वर्गों के लोग, सभी जातियों के लोगों को अपने अंदर समेटती है, अपने साथ लेकर चलती है। तो इसके प्रोपाउंडर रहे हैं ऑटो किर्चाइमर और इसकी खास बात यह है कि ये समाज के सभी वर्गों को सपोर्ट करती है, सभी वोटर्स को लुभाती है। और इसके अगर हम एग्जाम्पल्स देखें तो Republican and Democratic Party of the US, UK की लेबर पार्टी और इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया में जो आईएनसी थी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, उसको भी हम इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं, जिसको पामर ने एम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन कहा। और ख़ास बात यह है कि ऑटो किर्चाइमर ने जर्मन क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी को एक Catch All Party के रूप में देखा। ऑर्गेनाइजेशन एंड मेंबरशिप के बेस में पांचवी अर्थात लास्ट जो पार्टी आती है वो है Cartel Party. तो Cartel Party के जो प्रोपाउंडर है वो रहे हैं Katz and Mair. मैंने पहले भी इसको डिस्कस किया है और ख़ास बात यह है कि ये जो प्रोफेशनल पॉलिटिशियंस होते हैं उनके द्वारा ही ये संचालित की जाती है, कंडक्टेड की जाती है, क्योंकि ये एक व्यावसायिक तरह की पार्टी होती है। इसी वजह से जो स्टेट होता है इसको सपोर्ट करता है फाइनेंशियली, या फिर स्टेट के जो रिसोर्स होते हैं उसके द्वारा ही रन की जाती है। और ये एक कैच ऑल जो पार्टीज है उसका एक मॉडिफाइड फॉर्म है। और ख़ास बात ये भी है कि Katz and Mair ने जो एंटी Catch All Party है उनको एजिटेटिंग पार्टी के रूप में देखा।
अब हम इस प्रेजेंटेशन के लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्ट्स को देख लेते हैं। तो जो स्टडी ऑफ Political Parties है उसको जाना जाता है स्टेशियोलॉजी। वहीं नोट करने वाली बात यह कि लोबेल ने एक इंपॉर्टेंट कोट दी जिसे कहा जाता है parties are brokers of idea, यानी कि जो दल होते हैं वे विचारों के दलाल होते हैं। और डिसिप्लिन्ड मल्टी पार्टी सिस्टम पाया जाता है इटली में। नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी जो पार्टी है वो आंग सान सूकी है, जो कि म्यांमार की लीडर है, म्यांमार में जो है प्रेसिडेंट रही है। वहीं नोट करने वाली बात यह है कि largest membership party in the world BJP है। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह भी है कि political parties first developed in Britain but modern जो Political Parties हैं उनका विकास अमेरिका में हुआ था। वहीं अगली नोट करने वाली बात यह है कि फ्रेगमेंटेड पार्टी सिस्टम पाया जाता है जर्मनी एंड कॉन्टेम्प्रेरी इंडिया में। बेसिकली जो फ्रेगमेंटेड पार्टी सिस्टम होता है ये एक ऐसा पार्टी सिस्टम होता है जहां पर Political Parties आपस में मिलकर अलायंसेस का निर्माण करके कोलिजन गवर्नमेंट की स्थापना करती है। वहीं नोट करने वाली बात यह भी है कि गुंथर और डायमंड ने पांच प्रकार की Political Parties की कैटेगरी की बात की है, जिनमें शामिल है elite, mass, ethnicity based, electoralist and movement parties. और वहीं नोट करने वाली बात यह भी है कि कंचन चंद्रा ने कांग्रेस पार्टी को एक प्राइम एग्जाम्पल देखा डायनास्टिक पार्टी का, जहां पर जो लीडरशिप होते हैं, टॉप क्वालिटी के जो लीडरशिप होते हैं, यानी कि जो नेता लोग होते हैं, वे नेहरू गांधी फैमिली से ही रहे हैं। वहीं अगला पॉइंट ये है कि सार्टोरी ने इंडिया का जो पार्टी सिस्टम है उसको रिगार्डेड किया as pre dominant party system. वहीं मॉरिस जोन्स ने इंडियन जो पार्टी सिस्टम है उसको बताया वन पार्टी डोमिनेंट सिस्टम। वहीं रजनी कोठारी ने बात की कांग्रेस सिस्टम की। वहीं पामर ने जो कांग्रेस है उसको एम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन के रूप में देखा। और जितनी भी मैंने इस स्लाइड में बातें आपको बताई है इनके ऊपर मैं ऑलरेडी इंडियन पॉलिटिकल स्कॉलर के ऊपर एक बड़ी वीडियो बना चुका हूं, आप उसको देख सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा। अब लास्ट में बारी आती है थैंक्स करने की, ग्रेटिट्यूड देने की, ऐसे रिसोर्सेज को और ऐसे रेफरेंसेस को जिनकी मदद से मैं ये लेक्चर तैयार कर पाया। तो इसमें पहला नाम आता है डिनाइल कैरेमेनी द्वारा लिखी गई comparative politics, दूसरा नाम आता है विद्याभूषण द्वारा लिखी गई comparative politics, वहीं अगला नाम आता है रेखा दिवाकर लिखी गई party system in India, Oxford India short introduction. वहीं अगला नाम आता है एक ऐसे का जिसका नाम है cartel parties in western Europe, जिसे लिखा गया क्लेंस डेटरवैक के द्वारा। वहीं अगला नाम आता है parties and party politics in India, जिसे जोया हसन के द्वारा लिखा गया है। वहीं इस लेक्चर को तैयार करने में एमए के जो इग्नू के नोट्स है उससे भी मैंने काफ़ी मदद ली। वहीं जो मेरे खुद के एमए के Politicalscience के नोट्स रहे हैं, क्लास लेक्चर्स रहे हैं, उनकी मदद से भी मैं ये लेक्चर तैयार कर पाया। तो इन सभी रेफरेंसेस को एक बार दिल से धन्यवाद, और अगर आपने ये लेक्चर पूरा देखा है तो आपके लिए भी दिल से धन्यवाद।